यूं तो दुनिया में कई झीलें हैं, लेकिन एक झील ऐसी है जहां आप बेफिक्र होकर चल सकते हैं, घूम फिर सकते हैं। हम बात कर रहे हैं अब्राहम झील की, जो कनाडा में स्थित है। इस लेक की एक खासियत है कि यहाँ पानी के बुलबुले जम जाते हैं, जिसका खूबसूरत नजारा देखते ही बनता है। अब आप जानना चाहेंगे कि ऐसा होने की असली वजह क्या है, तो चलिए शुरू करते हैं। हाय दोस्तों, मैं हूं शिवराम सिंह और आप देख रहे हैं Research Tv India. Abraham झील में ऐसी कई खूबी हैं जो इसे औरों से जुदा करती है। दरअसल यहाँ पानी के बुलबुले जम जाते हैं, जिससे झील का नजारा देखने में बेहद अनोखा, अद्भुत होता है। अब्राहम झील कनाडा के अल्बर्टा में स्थित है। इसका सरफेस एरिया तिरेपन पॉइंट सात किलोमीटर पर स्क्वायर है और लंबाई बत्तीस किलोमीटर है। इस झील का निर्माण उन्नीस सौ बहत्तर में बिग हॉर्न डैम के साथ कराया गया। वैसे तो ये एक artificial lake है, लेकिन इसकी खूबसूरती किसी नेचुरल लेक से कम नहीं है। ये झील नॉर्थ सस्केचेवान रिवर के पास बनी है। अगर आप इस अद्भुत झील का दीदार करना चाहते हैं तो सर्दी के मौसम में यहाँ जाने के लिए एक रास्ता है जो डेविड थॉम्पसन हाईवे से होकर गुजरता है। जमे बुलबुले। इस झील की निराली और खूबसूरत बात है यहाँ जमे बुलबुले। देखने पर ऐसा लगता है मानो किसी ने इसे अपने हाथों से बनाया हो। क्या आप जानते हैं झील पर जमे इन बुलबुलों की वजह क्या है? इसकी सबसे बड़ी वजह है मीथेन गैस। झील के तल में मौजूद बैक्टीरिया मृत कार्बनिक पदार्थ छोड़ते हैं, जिनसे बड़ी मात्रा में मीथेन गैस निकलती है और बुलबुले बनने लगते हैं, जो धीरे धीरे ऊपर की तरफ आने लगते हैं। जैसे ही ये बुलबुले झील की सतह पर पहुंचते हैं तो ठंडे तापमान के संपर्क में आने से वो जम जाते हैं। इस तरह झील पर जमी बर्फ के नीचे बहुत सारे बुलबुले जमा हो जाते हैं। झील की सतह पर जमी बर्फ पारदर्शी होने के कारण बुलबुले साफ देखे जा सकते हैं। देखने पर ये छोटे छोटे गोल जैसे दिखाई देते हैं। तेज बर्फीली हवाओं के चलते झील की सतह पर जमने वाली बर्फ क्रिस्टल जैसी दिखने लगती है, जिसके आर पार देखा जा सकता है। बर्फ हटाने पर गहरे नीले रंग के बुलबुले देखने को मिलते हैं, जो बेहद अद्भुत नजारा होता है। तापमान। हालांकि यहाँ का तापमान ठंडा और बर्फीला होता है, इसके बावजूद यहाँ का नज़ारा देखने लायक होता है। यहाँ ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं, जहाँ से प्राकृतिक नज़ारे को देखने का अलग ही अनुभव है। अब्राहम झील चारों ओर बर्फ से ढकी रहती है। सर्दी के मौसम में अब्राहम झील के आसपास का तापमान गिर जाता है। यहाँ हवाएं अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती हैं। खतरा। ये हो गई अब्राहम झील की खूबसूरती की बातें, लेकिन इसका एक खतरा भी है। दरअसल अत्यधिक ज्वलनशील होने के अलावा मीथेन गैस एक शक्तिशाली ग्रीन हाउस गैस भी है। क्या आप जानते हैं कार्बन डाइऑक्साइड सौ साल में जितनी गर्मी ग्रहण कर सकती है, इसकी तुलना में मीथेन लगभग पच्चीस गुना ज्यादा प्रभावी होती है।
ऐसे में अगर मीथेन का लेवल बढ़ता गया तो धरती पर इसका बुरा असर पड़ेगा। यह न केवल इंसान के स्वास्थ्य पर दुष्प्रभाव डालती है, बल्कि पर्यावरण को भी नुकसान पहुंचाती है। ये गैस ग्रीन हाउस गैसों के समूह में शामिल है। मीथेन गैस के बढ़ने से धरती का तापमान बढ़ने लगेगा, जनजीवन बुरी तरह प्रभावित होगा। वैज्ञानिकों का कहना है कि इससे जलवायु परिवर्तन होगा। ये दिल, फेफड़े और आंखों को नुकसान पहुंचा सकता है। इन गैसों का लेवल बढ़ने से आंखों की रोशनी भी प्रभावित होती है। इसके अलावा थकान, कमजोरी और बुखार के लक्षण दिखाई देने लगते हैं। जैसा कि समय के साथ वातावरण में सी ओ टू का लेवल बढ़ता है, जो कि इंसान के लिए जरा भी सही नहीं है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड के बढ़ने से तमाम जानलेवा बीमारियां पनपती हैं। इन हानिकारक गैसों के संपर्क में आने पर सांस लेने में परेशानी होती है, जिससे अस्थमा, दमा के मरीजों के लिए परेशानी और बढ़ जाएगी। यही नहीं, मीथेन गैस हमारी मेमोरी और हार्ट पर बुरा असर डालती है। ऐसे में मीथेन का लेवल बढ़ जाए तो स्थिति और भी गंभीर हो जाएगी। अगर मीथेन की उत्सर्जन को रोका नहीं गया तो मानव जीवन बुरी तरह प्रभावित होगा। बहरहाल देखने में यह नज़ारा बेहद खास, निराला, अद्भुत होता है, जिसे देखने के लिए लोग दूर दराज से आते हैं। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार दोस्तों।